Hello BSc first year student, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद है आप लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे B Sc first year Botany के second semester में आपका थ्योरेटिकल पेपर आता है आर्चिगोनिएट्स एंड प्लांट आर्किटेक्चर। दोस्तों इस सेमेस्टर से ऑलरेडी मैं कई सारी वीडियोस अपलोड कर चुका हूं जो कि आपके एग्जाम पेपर के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो अगर आप उन वीडियोस को देखना चाहते हैं तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, या फिर आप चैनल के अंदर जाएंगे आपको एक अलग से playlist मिल जाएगा। आज के इस वीडियो के अंदर हम कवर करेंगे एक और important topic, classification of gymnosperm. Exam paper में बेसिकली दो क्लासिफिकेशन पूछे जाते हैं, DD पंत का क्लासिफिकेशन और Chamberlain का क्लासिफिकेशन। DD पंत का क्लासिफिकेशन एमएससी Botany के स्टूडेंट के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। जितने भी ऐसे स्टूडेंट हैं जो कि एमएससी कर रहे हैं Botany सब्जेक्ट से, तो उनके लिए Gymnosperm का जो क्लासिफिकेशन है DD पंत के द्वारा जो दिया गया है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और जितने भी ऐसे स्टूडेंट हैं जो बीएससी कर रहे हैं Botany से, उनके लिए Chamberlain का क्लासिफिकेशन इंपॉर्टेंट है। कई बार एग्जाम पेपर में जनरली पूछा नहीं जाता कि आप Chamberlain का दीजिए या फिर क्लासिफिकेशन आप DD पंत का दीजिए, कोई भी क्लासिफिकेशन जो भी आपको याद हो आप लोग उसे भी मेंशन कर सकते हैं, राइट। तो क्वेश्चन किस प्रकार से आपसे पूछा जा सकता है सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं, क्योंकि पिछली वीडियो के अंदर मैंने डिस्कस किया था जनरल कैरेक्टर्स ऑफ Gymnosperm, जिसमें हमने Gymnosperm के जनरल कैरेक्टर्स को कवर किया था। तो स्टूडेंट क्वेश्चन इस प्रकार से आपसे पूछा जा सकता है, लॉन्ग क्वेश्चन में साढ़े सात नंबर या दस नंबर में आपसे पूछा जा सकता है describe the general characters and classification of gymnosperm, यानी दोनों टॉपिक एक ही क्वेश्चन में, एक लॉन्ग क्वेश्चन में आपसे पूछा जा सकता है। या फिर क्वेश्चन अलग से आपसे पूछा जा सकता है describe the classification of gymnosperm, detail classification of gymnosperm, या Chamberlain का क्लासिफिकेशन अलग से आपसे पूछा जा सकता है, या DD पंत का पूछा जा सकता है। जनरली बीएससी के एग्जाम पेपर में Chamberlain का पूछा जा सकता है, ये मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, राइट। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हेडिंग डाल लीजिए classification of gymnosperm. Gymnosperm plant kingdom का एक काफी बड़ा ग्रुप है जिसके अंतर्गत लिविंग और फॉसिल दोनों टाइप के प्लांट्स आते हैं। इस वर्ग में फॉसिल होने के कारण इसका जो क्लासिफिकेशन है वो काफी ज्यादा कंट्रोवर्शियल रहा, काफी विवादग्रस्त रहा। प्रारंभ में समय समय पर विभिन्न जो बोटेनिस्ट थे, वनस्पतिज्ञ थे, उन्होंने Gymnosperm का क्लासिफिकेशन दिया, जिनमें से कुछ निम्न प्रकार है। नंबर फर्स्ट क्लासिफिकेशन है student Bentham and Hooker. Bentham and Hooker का ये जो क्लासिफिकेशन रहा ये लगभग अठारह सौ छियासठ से अठारह सौ तिरासी तक चलता रहा, राइट। इन्होंने इसमें बेसिकली क्या किया था, Gymnosperm को तीन भागों में डिवाइड कर दिया था, साइकेडेसी, निटेसी और कोनिफेरी। इसके बाद स्टूडेंट एंगलर ने 1886 में अपना सेकंड क्लासिफिकेशन दिया Gymnosperm का। इन्होंने Gymnosperm को सात भागों में डिवाइड किया, Cycadophycales, Cycadales, Bennettitales, Cordaitales, Ginkgoales, Coniferales, Gnetales, right. इसके बाद Chamberlain और काउल्टर ने मिलकर के 1910 में क्लासिफिकेशन दिया था। तो इस प्रकार से काफ़ी सारे क्लासिफिकेशन आए। इस प्रकार से बीरबल साहनी, Chamberlain और DD पंत, मतलब कई तरह के क्लासिफिकेशन आए, लेकिन इंपॉर्टेंट कौन सा है उसे हमें समझना होगा। So first of all student हम डिस्कस करेंगे Chamberlain के क्लासिफिकेशन के बारे में।
एग्जाम पेपर में अगर आपसे लॉन्ग क्वेश्चन में पूछा जाए describe the general characters and classification of gymnosperm, तो आप लोग जनरल कैरेक्टर्स के बाद Chamberlain का classification वहां पर लिख सकते हैं। जो एग्जाम पेपर की जो रिटर्न कॉपी है उसमें आप लोग इसको मेंशन कर सकते हैं। लेकिन अगर अलग से आपसे पूछा जाए describe the classification of gymnosperm, तो उस केस में आप लोग ट्राई करें DD pant के classification के बारे में, क्योंकि DD pant का classification काफ़ी डिटेल में दिया गया है और वो ज़्यादा मॉडर्न है, राइट। और Chamberlain का जो classification है काफ़ी छोटा है। अगर आप साढ़े सात नंबर में सिर्फ इतना लिखेंगे तो आपको कंप्लीट मार्क्स नहीं मिल पाएंगे। तो उस केस में आपको क्या ट्राई करना है, DD pant का classification मेंशन करना है, अगर लॉन्ग क्वेश्चन में अलग से पूरा का पूरा classification ही पूछा गया हो, राइट। सो नोट डाउन कीजिए Chamberlain का classification. इन्होंने डिवीजन Gymnosperm को दो सब डिवीजन में डिवाइड किया। Number first Cycadophyta, number second Coniferophyta. Cycadophyta के अंदर तीन ऑर्डर हैं, साइकेडोफिकेल्स, साइकेडेल्स और बेनिटाइटेल्स। इसके बाद ये जो कोनिफेरोफाइटा है सब डिवीजन, इसके अंदर चार ऑर्डर हैं, जिंगोएल्स, कॉर्डिटेल्स, कोनिफरेल्स, निटेल्स। तो ये रहा हमारा Chamberlain का classification. एक स्मॉल classification है, इसलिए मैंने आपको कहा कि अगर जनरल कैरेक्टर के साथ classification पूछा जाता है तो आप लोग ये classification मेंशन कर सकते हैं और जनरल कैरेक्टर्स। लेकिन अगर सिर्फ और सिर्फ लॉन्ग क्वेश्चन में classification पूछा जाता है तो उस केस में आप लोग DD pant के classification को लिखेंगे। DD pant के classification को आइए डिटेल में पढ़ते हैं। DD pant के द्वारा दिया गया ये classification काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये 1957 में दिया गया था और ये एमएससी के स्टूडेंट के लिए भी इंपॉर्टेंट है। Gymnosperm को इन्होंने तीन डिवीजन में डिवाइड किया, साइकेडोफाइटा, क्लेमाइडोस्पर्मोफाइटा, कोनिफेरोफाइटा। ये पुनः क्लासेस और ऑर्डर में डिवाइड किए गए, इसलिए मैंने आपको कहा ये थोड़ा डिटेल में दिया गया है। इन्होंने Gymnosperm को काफ़ी स्पष्ट रूप से क्लासीफाई किया हुआ है। तो देख सकते हैं Gymnosperm के तीन डिवीजन है, साइकेडोफाइटा, क्लेमाइडोस्पर्मोफाइटा, कोनिफेरोफाइटा। अब ये जो साइकेडोफाइटा है इसमें चार क्लासेस हैं, टेरिडोस्पर्मोप्सिडा, साइकेडोप्सिडा, पेंटोजाइलोप्सिडा, साइकेडियोडियोप्सिडा, राइट। ये चार क्लासेस हैं। ये जो क्लेमाइडोस्पर्मोफाइटा है इसके एक क्लासेस है निटोप्सिडा, जिसमें दो ऑर्डर हैं, निटेल्स एंड वेल्विसियल्स। निटेल्स के अंदर जो प्लांट रखा गया है वो नीटम आता है, वेल्विसियल्स के अंदर वेल्विशिया आता है, राइट। इसके बाद डिवीजन कोनिफेरोफाइटा, इसको भी चार क्लासेस में डिवाइड किया गया है। नंबर फर्स्ट क्लास है Coniferopsida, Ephedropsida, number third Zicanochiopsida, number four Taxopsida. अब ये जो फर्स्ट क्लास कोनिफेरोप्सिडा है इसके तीन ऑर्डर इसके अंदर आते हैं, कॉर्डिएटेल्स, कोनिफरेल्स, जिंगोएल्स, राइट। इसके बाद सेकंड क्लास इफेड्रोप्सिडा है, इसके अंदर एक ऑर्डर आता है इफेड्रेल्स, जिसमें प्लांट जो रखा गया है वो इफेड्रा रखा गया है। नंबर थर्ड क्लास जिकेनोकियोप्सिडा के अंदर जो ऑर्डर आता है जिकेनोडेल्स। इसके बाद नंबर फोर क्लास है टेक्सोप्सिडा, इसके अंदर एक ऑर्डर आता है टेक्सेल्स, इसके अंदर जो प्लांट रखा गया है वो टेक्सस का रखा गया है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट और काफ़ी इजी classification है। अगर लॉन्ग क्वेश्चन में आपसे पूछा जाता है तब आपको इसको एक्सप्लेन करना है।
तो कई बार एग्जाम पेपर में जैसे एमएससी के स्टूडेंट हैं उनके उन्हें एक्सप्लेन करना पड़ता है, जैसे साइकेटोफाइटा है इसके क्या कैरेक्टर्स है, इसको भी आप लोग इसके कैरेक्टर्स भी मेंशन कर सकते हैं। क्लेमाइडोस्पर्मोफाइटा है इसके भी आप लोग कैरेक्टर मेंशन कर सकते हैं। कोनिफेरोफाइटा है इसके भी जनरल कैरेक्टर आप लोग मेंशन कर सकते हैं। एंड आफ्टर दैट आप लोग इसको क्लासीफाई कर सकते हैं। यानी कि ज़रूरी नहीं कि सिर्फ आउटलाइन ही आप शो करें, इसका थ्योरी भी आप लोग लिख सकते हैं। इसके अंदर कौन-कौन से प्लांट आते हैं उसके बारे में भी आप लोग लिख सकते हैं, उसके जनरल फीचर्स भी आप लोग मेंशन कर सकते हैं। तो इस बुक में जनरल फीचर्स मेंशन नहीं किया गया है, लेकिन मैं आपको बता देता हूँ, अगर आप गूगल करेंगे तो गूगल पे कई तरह की वेबसाइट्स है जहाँ पर आपको इनके जनरल कैरेक्टर्स मिल जाएंगे, राइट। तो अपना खुद से एक सेपरेट नोट्स बनाएं, तभी आप लोग काफ़ी अच्छे से एग्जाम पेपर की जो रिटर्न कॉपी है उसमें अच्छा परफॉर्म कर सकेंगे और एग्जामिनर को प्रभावित कर सकेंगे, राइट। तभी वो आपको अच्छे मार्क्स देगा। सो स्टूडेंट, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो के अंदर हमने डिस्कस किया Classification of Gymnosperm. कोई भी आपको डाउट रहता है तो आप लोग कमेंट सेक्शन में मेंशन कर सकते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में। बाय बाय, टाटा।